दोस्तो चोर ने एक आदमी को बजार में घेर लिया आदमी मुझे घर जाने दो चोर तेरी जेब में जितना भी पैसा है सब निकाल के दे दे आदमी भाई साहब जेब तो खाली है कहो तो पेटियम कर दू दोस्तो कुछ साल बाद बालिवुड की कोई फिल्म आएगी जिसमें मा अपने बच्चों को एटियम की लाइन में खो देगी और बाद में वो बच्चा पेटियम इस्तेमाल करता हुआ मिलेगा दोस्तो कैसलेस भारत में होटलों या ढाबों पर खाना खाते समय साबधानी बरते हैं नेटवर्क नए आने पर बरतन धोने पड़ सकते हैं दोस्तो अब बात करते हैं एटियम की दोस्तो आपने एक बात जिरूर नोट की होगी ट्राजेक्शन होने के बाद लोग एटियम के कैंसल बटन को इस तरह दबाते हैं जैसे के अगर चूके तो दुनिया ही खतम हो जाएगी दोस्तो पपू एक बार एटियम गया उधर एक सुन्दर लड़की खड़ी थी लड़की पपू को बोली भाईया मुझे अपना बैलेस चेक करना है प्लीज मेरी हेल्प करू ना पपू ने उसे जोर से धक्का मारा लड़की नीचे गिर गई पपू बोला तेरा बैलेस तो बहुत ही खराब है दोस्तो जब नोट बंदी में एटियम से जाकर आते थे तो आस पडोस के लोग शोले के गबर सिंग की तरह पूश्टे थे कितने आदमी थे दोस्तो किसी को पता है एटियम को हिंदी में क्या कहते है अकाउट में होगा तो ही मिलेगा पप्पू एटियम से पैसे निकाल लो क्या सिक्योर्टी गार्ड हाँ भै निकाल लो पप्पू पेच कस ला तो जरा दोस्तो नोट बंदी में एक बार तो हद ही हो गई एटियम की लंबी लाइन में वो हकीम साहब भिठत कर गिर पड़े जो पूरे सहर में मरदाना ताकत के इलाज के लिए मसहूर थे दोस्तों कुछ लोटे एटियम से पैसे निकाल कर परची को इतना बरी तरफ आरते हैं उसकी हालत ब्या कर देती है कि अकाउट में क्या बचा होगा एटियम की लाइन में लड़का पैसे निकल नहीं है क्या लड़की नहीं लड़का मैं ट्राई करता हूँ लड़के के पैसे निकल गए लड़की वाओ आपने पैसे कैसे निकाले लड़का मैंने काड सीधा लगाया था दोस्तों मैंने भी आज फैसला कर लिया है अगर ATM से ट्राजेक्शन पर टेक्स कटेगा तो मैं भी ATM में पूरा आधा घंटा AC की ठंडी हवा खाकर ही बाहर निकलूँगा दोस्तो नोट बंदी में पपू बिमार हो गया नोट बंदी में पपू बिमार हो गया साला पैसे तु निकले नहीं लाइन में खड़े खड़े प्यार हो गया दोस्तो नोट बंदी का कुछ और तो ने फाइदा भी उठाया एक महिला ने तो ATM की लाइन में खड़े खड़े अपने पदी के लिए स्वैटर ही बुन दिया इसको जाते जाते कुछ और हसाने वाली सायरी सुना ही जाता हूँ अर्ज किया है लड़की रो रोकर लड़के से कह रही है वाह वाह लड़की रो रोकर लड़के से कह रही है हाँ छोड़ दे कमीने नाक बह रही है दोस्तों लेड़कियां दिन भर में अपनी 100 फोटो खीचेंगी उन्हें से 99 डिलीट करेंगी और बचा हुए एक फोटो फेस्बुक पर डाल कर बोलेंगी ऐसे ही बैठी थी किसी ने खीच दी प्रोग तो मेरे जनाजे को अब मुझे में जान आ रही है आगे से थोड़ा राइट ले लो गारों की दुकान आ रही है सुना है तुम्हारी निगाह से लोग कतल होते हैं जरा एक नजन मेरी बीवी को भी देखो वो मुझे अच्छी नहीं लगती करमचारी सर सल्ट अच्छी लग रही है आप पर मैनिजर मसका मतलगा मुझे छुटी नहीं मिलेगी करमचारी सर सिर्फ सल्ट अच्छी लग रही है मुझ तो वैसे ही है कुट्टे जैसा अली जाती है रोज रोज वो ब्यूटी पालर में यू उनका मकसद है मिसाले हूर हो जाना मगर ये बात किसी बीवी को समझ क्यों नहीं आती कि क्या मुमकिन है किसमिस का फिर्फ से अंगूर हो जाना अरज किया है सोच समझ करने की जिसने साधी सारा जीवन विगाड लिया और सूज बूज से की जिसने साधी उसने क्या उखाड लिया पत्नी अजी सुनते हो वो अलमारी से वहर बैग उतार देना मेरा हाथ छोटा पड़ रहा है पती तो जुबान से कोशिश कर वो तो बहुत लंबी है न नीद आती है तो खुवाब आता है खुवाब में एक लड़की आती है और पीछे से उसका बाप आता है फिर क्या फिर न नीद आती है और ना ही कुवाब आता है दोस्तों आज के लिए इतने ही सुरारती बिल्लू आता रहेगा आपको हसाता रहेगा प्लेज लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर करना ठेंक्यू एक लाइक जरूर करदो यार ठेंक्यू